Welcome friends, Abhyas online class के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस नए वीडियो सेशन में आपके लिए बहुत ही बम्पर भर्ती लेकर के आया हूं, जो कि एसबीआई बैंक की ओर से क्लर्क की भर्ती के लिए notification जारी किया गया है। इस वीडियो में हम संपूर्ण तरीके से बात करने वाले हैं। इसके पीडीएफ आप जो है आसानी से डाउनलोड भी कर सकेंगे, पूरी जानकारी इसमें आपको देखने को मिलेगी। हम बात करेंगे इसमें एज लिमिट के लिए, सिलेक्शन प्रोसेस के लिए, वैकेंसीज क्या होगी, एग्जाम पैटर्न क्या होगा, इसमें syllabus क्या होगी, कहाँ से कितने नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, इसमें फॉर्म भरने की फ़ीस क्या होगी, आवेदन करने की जो तरीका है वो किस तरीके से होगा और ऑनलाइन आवेदन कब से कब तक भराया जाएगा, पूरा डिटेल हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो पर बने रहिए दोस्तों। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों क्लर्क के लिए जो notification जारी हुआ है उसमें आप जो फॉर्म इसमें अप्लाई कर सकेंगे वो है ऑनलाइन तरीके से। तो ये है दोस्तों एसबीआई का ऑफिशियल वेबसाइट, जहां से आप अपना फॉर्म फिलअप कर सकेंगे। तो चलिए एक एक करके सभी जानकारी को ले लेते हैं। सबसे पहले हम लोग ओवरव्यू तरीके से जानकारी ले लेते हैं। तो सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन नेम जहाँ से ये notification जारी हुआ है वो है State Bank of India clear, जिसे हम शॉर्ट में एसबीआई कहते हैं। एग्जाम नेम की अगर बात करें, पोस्ट नेम की, तो वो है क्लर्क के लिए, जो कि जो है दोस्तों जूनियर असिस्टेंट है क्लर्क के पद पर। और साथ ही साथ हम बात करें दोस्तों इसमें कि टोटल vacancy कितने पदों पर भर्ती होने वाली है, तो आठ हज़ार सात सौ तिहत्तर पदों पर यह भर्ती होने वाली, जो कि है दोस्तों बहुत बड़ी भर्ती है। अगर हम लोग बात करें इसके salary की, तो इसके लिए जो salary है स्टार्टिंग में आपको उनतीस हज़ार नौ सौ पेमेंट जो है इसमें पे आउट होगा पर मंथ, ठीक है। अगर हम लोग बात करें अप्लाई मोड, तो आप इसमें किस तरीके से फॉर्म भर सकेंगे दोस्तों, ऑनलाइन तरीके से। अगर एग्जाम की बात करें तो दोस्तों एग्जाम भी आपका ऑनलाइन तरीके से होगा। अगर हम लोग बात करें अप्लाई करने के लिए डेट, तो जो है दोस्तों वो लास्ट डेट है, डेट है आपका सात दिसंबर दो हज़ार तेईस, अर्थात दोस्तों सात बारह दो हज़ार तेईस को। और इसका ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों S B I dot co dot in पर जाके जाकर के आप आसानी से फॉर्म फिलअप कर सकेंगे, ठीक है। इसके लिए दोस्तों स्टार्टिंग डेट जो है सत्रह ग्यारह दो हज़ार तेईस, अर्थात सत्रह नवंबर दो हज़ार तेईस से फॉर्म भरने स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट है इसके लिए सात बारह दो हज़ार तेईस। अगर हम लोग बात करें इसके एग्जाम पैटर्न की, तो एग्जाम पैटर्न इसमें दो तरीके से होने वाला है। पहला जो है आपका प्रीलिम्स एग्जाम होगा और दूसरा जो होगा मेन्स एग्जाम होगा। प्रीलिम्स के लिए डेट अभी फिक्स नहीं है दोस्तों, ये सिर्फ मंथ को बताया गया है। जनवरी दो हज़ार चौबीस को यह एग्जाम होगा और इसमें सेलेक्टेड कैंडिडेट जो है मेन्स में जो सेलेक्टेड होंगे उन मेंस का एग्ज़ाम जो है फरवरी दो हज़ार चौबीस में रखा जाएगा। तो और बात कर लेते हैं दोस्तों इसके शैक्षणिक योग्यता, तो कौन कैंडिडेट जो है इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकेंगे। तो इसमें एजुकेशन एलिजिबिलिटी जो है दोस्तों वो किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी विषय में स्नातक या केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त कोई भी समकक्ष योग्यता होनी चाहिए। अर्थात कोई भी कैंडिडेट को जो है दोस्तों स्नातक अर्थात जो है उनका ग्रेजुएशन होना चाहिए, ठीक है। चाहे आप जो है बीएससी वाले हों या फिर बीए वाले हों या फिर दोस्तों आप बीकॉम वाले हों, ठीक है, तो आप सभी इसमें फॉर्म फिलअप कर सकेंगे। इसमें एक चीज़ बताया गया है दोस्तों, अगर आपकी जो डिग्री है वो इकतीस बारह दो हज़ार तेईस से पहले की जारी हुई होनी चाहिए, ठीक है। इकतीस बारह दो हज़ार तेईस मतलब इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस के पहले की जो है अगर आपके पास जो है स्नातक की डिग्री है तो वो का एलिजिबल होगा, वही काम के लिए है। अन्यथा इसके बाद जो होगा उसको नहीं माना जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसमें पैटर्न के लिए। तो SBI clerk 2023 का सिलेक्शन प्रोसेस क्या है? तो सिलेक्शन प्रोसेस में दोस्तों इस ऑफिसर ग्रेड के लिए तीन चरणों पर जो है यह भर्ती प्रक्रिया होगी। तो इसमें जो है पहला माध्यम जो बताया गया है वो है प्रीलिम्स एग्जाम के लिए, दूसरा है मेंस एग्जाम और तीसरा जो है दोस्तों आपका इंटरव्यू होगा, ठीक है। तो फर्स्ट एग्जाम जो क्रैक करेगा वो मेंस में सिलेक्शन होगा, जिनका मेंस में सिलेक्शन होगा वो इंटरव्यू में सिलेक्शन होगा उसके बाद, और उसके बाद जो है जो इंटरव्यू क्रैक कर पाएगा उसको आसानी से ये पोस्ट में दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं इसमें पैटर्न में। तो प्रीलिम्स एग्जाम, तो प्रीलिम्स एग्जाम क्या होगा? तो प्रीलिम्स एग्जाम में दोस्तों पूरी तरीके से सौ अंक के वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे और पूरी तरीके से वो सौ अंकों का ही होगा, ठीक है। और जो कि परीक्षा होगा दोस्तों ऑनलाइन आयोजित होगा, अर्थात कंप्यूटर बैठ करके आपको यह प्री एग्जाम दिलाना होगा। तो परीक्षा के भी दोस्तों तीन अनुभव होंगे, ठीक है, मतलब तीन अलग अलग सेक्शन होंगे, वहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे। वो तीन सेक्शन कौन कौन से हैं आपका? तो जनरल इंग्लिश है, जनरल इंग्लिश से तीस अंक के जो है तीस प्रश्न जो है पूछे जाएंगे और यह जो है दोस्तों आपके लिए टाइम ड्यूरेशन दिया रहेगा बीस मिनट का। उसी तरीके से एप्टीट्यूड से क्वेश्चन आएगा दोस्तों, पैंतीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे पैंतीस अंकों के, और जो होगा दोस्तों बीस मिनट के लिए इसमें भी टाइम दिया जाएगा। उसी तरीके से रीजनिंग एप्टीट्यूड है एबिलिटी के लिए, तो रीजनिंग एबिलिटी के लिए भी पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस प्रश्न के पूछे जाएंगे। अगर बात करें इसके लिए टाइमिंग के लिए तो ये भी दस सॉरी बीस मिनट के लिए होगा। अगर हम लोग टोटल बात करें दोस्तों तो सौ अंकों के सौ प्रश्न पूछे जाएंगे और साथ ही साथ दोस्तों अगर बात करें तो एक घंटे का आपके लिए टाइम ड्यूरेशन होगा। तो इन्हीं एक घंटे में आपको क्या करना है, इसको कंप्लीट करना होगा, ठीक है। अब और बात करें इसमें माइनस मार्किंग की, तो इसमें कोई भी जो है प्रारंभिक परीक्षा में कोई भी प्रकार का माइनस मार्किंग नहीं रखा गया है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, जैसे ही आप प्रारंभिक परीक्षा को क्लियर कर लेते हैं तो आपको मुख्य परीक्षा में सिलेक्शन होगा। तो मुख्य परीक्षा में दोस्तों ये सिर्फ नाम का ही मुख्य परीक्षा है, लेकिन इसमें प्रश्न जो है आपको वस्तुनिष्ठ तरीके से पूछे जाएंगे। तो ये मुख्य परीक्षा ऑनलाइन आयोजित की जाएगी, जिस तरीके से प्रारंभिक परीक्षा ऑनलाइन आयोजित होगी सेम वैसा ही ऑनलाइन आयोजित हो जाएगी मुख्य परीक्षा, तो जिसमें 200 अंकों के प्रश्न जो है पूछे जाएंगे। वस्तुनिष्ठ, अब देखिए पहला जो आपका प्रारंभिक परीक्षा था उसमें माइनस मार्किंग जो है बिल्कुल नहीं था, लेकिन मुख्य परीक्षा में माइनस मार्किंग रखा गया है। वस्तुनिष्ठ परीक्षाओं में गलत उत्तर में नकारात्मक अंक होंगे, प्रत्येक गलत उत्तर के लिए आपको जो है एक बटे चार अंक जो है काटा जाएगा। मतलब आप चार सही क्वेश्चन कर रहे हैं और एक गलत कर रहे हैं तो उस समय जो है चार गलत करने के पश्चात आपको एक जो है सही उत्तर को भी उसमें माइनस कर दिया जाएगा। अब देखिए जो मुख्य परीक्षा है उसके बाद उस मुख्य परीक्षा में कहाँ कहाँ से प्रश्न कितने कितने पूछे जाएंगे। तो पहला तो है जो दोस्तों आपको जनरल और फाइनेंशियल अवेयरनेस के पचास क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे, पचास अंकों के रहेंगे। टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो पैंतीस मिनट के इसमें टाइम ड्यूरेशन रहेगा। जनरल इंग्लिश की बात करें दोस्तों चालीस अंक के चालीस प्रश्न जो है इसमें पूछे जाएंगे। टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो पैंतीस मिनट का टाइम ड्यूरेशन रहेगा। उसी तरीके से एप्टीट्यूड की बात करें तो पचास अंकों के पचास प्रश्न जो है आपसे पूछे जाएंगे। तो टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो पैंतालीस मिनट का टाइम ड्यूरेशन इसमें दिया जाएगा। उसी तरीके से रीजनिंग एबिलिटी और कंप्यूटर एप्टीट्यूड की बात करें दोस्तों तो पचास अंकों के आपके साठ सॉरी पचास प्रश्न जो पूछेंगे वो साठ अंकों के रहेंगे। इसके लिए टाइम ड्यूरेशन पैंतालीस मिनट का रहेगा। टोटल बात करें दोस्तों तो एक सौ नब्बे क्वेश्चन जो रहेगा आपके लिए रहेगा और दो सौ अंकों का रहेगा, ठीक है। और इसको सॉल्व करने के लिए दोस्तों दो घंटा चालीस मिनट का समय रहेगा, जो कि आपको ऑनलाइन तरीके से सिस्टम में उल्टी गिनती के तरीके से आपके सामने चलता रहेगा, ठीक है। तो इसी के आधार पर आपको क्या करना है, preparation करना है। अब चलिए बात कर लेते हैं एज लिमिट के लिए। तो आयु सीमा इसके लिए निर्धारित की गई है, जिसका मिनिमम एज जो है बीस ईयर है और मैक्सिमम एज जो है अट्ठाईस साल है, वो इसमें फॉर्म फिलअप कर सकेंगे। एज रिलैक्सेशन की बात करें दोस्तों तो आप ओबीसी वाले हैं तो ओबीसी वालों के लिए जो है इसमें जनरली तीन वर्ष का एज रिलैक्सेशन मिलता है और साथ ही साथ जो है एस टी एस सी से बिलोंग करते हैं अगर आप, तो यहाँ पर आपको पाँच वर्ष का जो है एज रिलैक्सेशन मिलता है। जैसे आप 28 वर्ष के हो चुके हैं, अगर आप ओबीसी वाले हैं तो आप जो है 28, 29, 30 अर्थात आप 31 साल तक भी इसमें फॉर्म फिलअप कर सकेंगे। अगर आप एसटी वाले हैं तो आप उसमें दो साल और बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो ये जो होता है एज रिलैक्सेशन होता है। अब बात कर लेते हैं एग्जाम फीस के लिए। तो एग्जाम फीस जो है इसमें एप्लीकेशन फीस फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको अनरिजर्व अर्थात जनरल के लिए, ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लास के लिए, ईवीएस के लिए दोस्तों इसमें फीस रखा गया है सात सौ पचास रुपये, ठीक है। अगर बात करें एससी शेड्यूल कास्ट के लिए और शेड्यूल ट्राइबल कास्ट के लिए और पीएच फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए यहाँ पर नील रखा गया है, मतलब ये, ये जो है पूरी तरीके से इनके लिए फ्री है, ठीक है। पेमेंट मोड की बात करें तो ऑनलाइन तरीके से आप इसमें पेमेंट मोड कर सकेंगे, मतलब ऑनलाइन पेमेंट करके आप इसमें आ, अपना फॉर्म फिलअप करके कंप्लीट कर सकेंगे। किसके लिए दोस्तों, अनरिजर्व के लिए, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए, ठीक है। साथ ही साथ S T S C P H के लिए यहाँ पर जो है निःशुल्क रखा गया है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके प्रोसेस के लिए। तो सबसे पहले तो इसको ऑनलाइन पंजीयन करना होगा, जो कि सत्रह नवंबर से ही पूरी तरीके से चालू हो चुका है और यहाँ पर से इसके ऑफिशियल वेबसाइट से ही फॉर्म फिलअप कीजिएगा दोस्तों। अदर जो है कोई भी वेबसाइट से जाकर के फॉर्म फिलअप ना करें, क्योंकि उसमें फ्रॉड भी हो सकता है, ठीक है। तो ऑनलाइन जो है पूरी तरीके से यहाँ पर जो है प्राप्त कर सकेंगे। यहाँ पर जैसे ही फॉर्म फिलअप करेंगे आपको एक पंजीकरण कर एक संख्या प्रदान की जाएगी, तो वो संख्या जो है पूरी तरीके से आपको संभाल करके रखना है। वहीं से आपको एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड होगा, वहीं से आपको जो है जो भी इंस्ट्रक्शन होगा आपको दिया जाएगा। साथ ही साथ आपको सही ईमेल आईडी आपको प्रोवाइड करना है, जहाँ वहाँ पास जो है आपको कोई भी जानकारी होगा आप पास आपको मिलेगा, आपको ज्वाइनिंग लेटर भी शायद ईमेल पर ही आए, ठीक है। तो ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि जो है दोस्तों सात दिसंबर दो हज़ार तेईस है। तो मेरे द्वारा बताया गया ये जानकारी आपको कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइए। इससे संबंधित सिलेबस और old question paper मैं बहुत ही जल्द आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो बिल्कुल दोस्तों चैनल के साथ जुड़े रहिए। अभी तक चैनल के साथ आप नहीं आपने नहीं जुड़ा है तो बिल्कुल चैनल के साथ जुड़े। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है जरूर ऑन कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके की जानकारी मैं आपके लिए लगातार जो है प्रोवाइड करते रहता हूँ। और इसका पीडीएफ जो है आप मेरे टेलीग्राम चैनल, इसका ऑफिशियल जो है साइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं या मेरे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें पूरा इंस्ट्रक्शन पूरी चीज़ें जो है आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देख सकेंगे, पूरी चीज़ें जो है आप उसको पढ़ सकेंगे पूरा सिलेबस के बारे में। और चलिए ठीक है, कोई भी जानकारी हो दोस्तों नीचे आपको जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट करके आप ज़रूर पूछ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। Take care, all the best, जय हिंद।